हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए pick a card reading. और सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इतने ब्यूटीफुल कमेंट्स कमेंट सेक्शन में लिखने के लिए, इतना लव, इतना अफेक्शन देने के लिए। और मैं आप लोगों के सजेशंस रीड कर रही थी येस और नो वाले pick a card reading में, एंड I realise कि बहुत सारे टॉपिक्स जो आपने मेंशन करे हैं उन पे मैंने अभी within a month pick a card readings बनाई हैं, जैसे कि स्टे और मूव ऑन, लव मैरिज या फिर अरेंज मैरिज, क्या वो वापस आएंगे, आपकी लव लाइफ में नेक्स्ट क्या होगा, 2023 में आपकी प्रोफेशनल लाइफ कैसी रहेगी, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, आपकी शादी होगी या फिर नहीं होगी। तो देखिए, अगर इनमें से कोई भी आपका टॉपिक है, आप चैनल पे जाएं, प्लेलिस्ट को क्लिक करें, प्लेलिस्ट में pick a card reading वाले ऑप्शन को क्लिक करें और आपको यही सारी pick a card रीडिंग्स मिल जाएंगी। एंड देखिए, दूसरी चीज़, बहुत सारे लोगों ने career, मैरिज, फ्यूचर स्पाउस और लव रिलेटेड टॉपिक्स सजेस्ट करे हैं। आज मैंने career का टॉपिक इसलिए चूज़ किया क्योंकि लव टॉपिक्स पे मैं pick a card reading बनाती रहती हूँ। एंड हमारी यूट्यूब फैमिली में से एक मेंबर ने लिखा, मैम बहुत डिटेल में बताइए कि मैरिज कौन से मंथ में होगी, कौन से ईयर में होगी, फ्यूचर स्पाउस की भी डिटेल्स बहुत डिटेल में बताएं। तो देखिए, मैंने आपका कमेंट पढ़ा, लेकिन मैंने अभी pick a card reading उस टॉपिक पे नहीं बनाई क्योंकि मैं इंडिया में हूँ और इंडिया में मैं बेसिक अपने डेक लेकर आई हूँ। मेरे जो भी you know marriage से रिलेटेड डेक्स हैं वो कनाडा में हैं। And once I go back to Canada, सबसे पहले मैं आपके लिए मैरिज के टॉपिक पे बहुत डिटेल में pick a card reading बनाऊंगी, यानी कि कौन से मंथ में, कौन से ईयर में शादी होगी, फ्यूचर स्पाउस की क्या डिटेल्स रहेंगी। तो थोड़ा सा आप सब्र रखें, very soon I will be travelling back. तो आज का हमारा टॉपिक है कि आपके career में, आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नेक्स्ट क्या होगा। तो प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड अगर आपके मन में सवाल आ रहे हैं कि पता नहीं प्रमोशन होगी या नहीं होगी, या फिर job चेंज करें या नहीं करें, या जो भी आप चाह रहे हैं, फॉर एग्जांपल होता है ना कि इस प्रोजेक्ट को हम लें या नहीं लें, या फिर ये प्रोजेक्ट हमें मिलेगा नहीं मिलेगा, तो अगेन इस तरीके के अगर सवाल आपके मन में आ रहे हैं और इनके जवाब आप जानना चाहते हैं तो इस pick a card reading में आपके सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। एंड जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मेरे सामने यहाँ पे तीन पाइल्स हैं। फर्स्ट पाइल में हमारे पास ग्रीन पिरामिड है, सेकेंड पाइल में हमारे पास येलो पिरामिड है एंड थर्ड पाइल में हमारे पास ब्लू पिरामिड है। तो आपने आंखें बंद करनी है, अपने career को, अपने प्रोफेशनल फ्रंट को अच्छे से विजुलाइज करना है और आंखें खोलते ही जो पाइल, जो पिरामिड आपको सबसे पहले दिखता है या फिर अट्रैक्ट करता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है।
आपने यहाँ पे कलर से बिल्कुल भी बायस नहीं होना और बहुत लॉजिकली नहीं एनालाइज करना। इनफैक्ट देखिए, जब आप थंबनेल भी देखते हैं video का या फिर जैसे ही आप video खोलते हैं, जो पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है आप उसको मन में चूज़ कर लें और उसी पाइल को अगर आप देखेंगे तो आपको आपके सवालों का जवाब मिल जाएगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं मैम हम कंफ्यूज हो जाते हैं। आप कंफ्यूज इसलिए होते हैं क्योंकि आप बहुत ज़्यादा टाइम लगाते हैं पाइल चूज़ करने में या फिर आप बहुत एनालाइज करते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी, जो पाइल, जो पिरामिड या कभी मैंने क्रिस्टल्स रखे होते हैं तो जो क्रिस्टल सबसे पहले आपको दिखता है आप उसको चूज़ कर लें और आप राइट पाइल को ही चूज़ करेंगे। एंड ये टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी भी ये सवाल आपके मन में आते हैं, ये रीडिंग आपके सामने आती है, आपके सवालों का जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकता है। तो चलिए जी, आपकी pick a card reading शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपके career में, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में नेक्स्ट क्या हो रहा है। और अगर आपने पाइल वन यानी कि ग्रीन पिरामिड को चूज़ किया है तो आपके कार्ड्स मेरे सामने हैं। पाइल वन, चलिए देखते हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नेक्स्ट क्या हो रहा है। तो इससे पहले कि हम फ्यूचर को देखें, थोड़ा सा पीछे मुड़कर देखते हैं, पास्ट को देखते हैं। तो देखिए, पास्ट के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है the empress reverse. और ये कार्ड कहता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का डिस्कम्फर्ट पीछे आप अपने, आपने अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस किया, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये डिस्कम्फर्ट सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए कोई फीमेल हो सकती हैं या फिर कोई फेमिनिन एनर्जीज वाले इंसान हो सकते हैं जिनकी वजह से किसी भी लेवल पे एक डिस्कम्फर्ट रहा। आपने बहुत, अगेन मैं कहूँगी, कंफर्टेबल किसी चीज़ को लेकर नहीं महसूस किया। कुछ के लिए हो सकता है कि आपने बहुत एफर्ट किए, बहुत मेहनत करी, लेकिन उस तरीके का एक रिवॉर्ड, उस तरीके का एक पॉजिटिव आउटकम आपको नहीं मिला जिस तरीके का आप एक्सपेक्ट कर रहे थे या फिर आपको लग रहा था कि आप डिज़र्व करते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत क्रिएटिविटी के साथ अपना काम करना चाह रहे थे, लेकिन उतनी क्रिएटिविटी किसी भी रीज़न की वजह से आप नहीं you know कर पाए या फिर क्रिएटिविटी से अपने काम को नहीं कर पाए। और कहीं देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे, आपको ऑफिस ज्वाइन करना पड़ा तो वो एक डिस्कम्फर्ट था। कुछ के लिए वर्क फ्रॉम होम ही इटसेल्फ एक डिस्कम्फर्ट रहा हो। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, यहाँ पे ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहता है कि एक डिस्कम्फर्ट रहा, उस तरीके का एक पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट या फिर फ्रूट्स आपकी लेबर के आपको नहीं मिले, आपकी मेहनत के आपको नहीं मिले। एंड डीपर लेवल के लिए वी आर द वर्ल्ड का कार्ड कहता है आपने बहुत सारे लोगों से कनेक्ट किया या फिर कनेक्ट करना चाहा, आपने अपना नेटवर्क को बढ़ाना चाहा या फिर बढ़ाया, आपने अपने सोशल सर्कल को बढ़ाना चाहा या फिर बढ़ाया, और कुछ के लिए हो सकता है आउट ऑफ the country आपने ट्रैवल किया या फिर करना चाहा, और आउट ऑफ the country लोगों के साथ जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रेंड से डायरेक्टली इनडायरेक्टली जुड़े हुए हैं उनके साथ कनेक्शन आपने बनाया या फिर you know बनाना चाहा। और यहाँ पे सन रिवर्स का कार्ड कहीं एक हैप्पीनेस, एक जॉय, सेटिस्फेक्शन की कुछ लोगों के लिए बात करता है, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग की भी बात करता है। होता है ना कि हमें सक्सेस तो मिल गया लेकिन हमें लगता है कि उस तरीके से नहीं मिला जिस तरीके से हम चाहते थे। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसा लगा कि सक्सेस आपके हाथ से फिसल गई, आते आते रह गई। और कुछ के लिए हो सकता है कि चीज़ें क्लियर होते हुए भी आप कहीं उनको लेकर क्लियर नहीं हो पाए और कहीं इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी नोथिंगनेस का कार्ड कहता है कि ऐसे भी मोमेंट्स रहे होंगे जहाँ पे एक ब्लैंक एनर्जी आपने महसूस करी, आपको समझ में ही नहीं आया कि ये हो क्या रहा है, इस सिचुएशन में करना क्या चाहिए, क्या डिसीजन लें, क्या चॉइस लें। एकदम से जैसे होता है ना कमरे में अंधेरा होता है, हमें कुछ भी नहीं दिखता कि आसपास पड़ा क्या हुआ है। इसी तरीके से you know again ऐसे मोमेंट्स रहे होंगे जहाँ पे आपको बिल्कुल भी नहीं समझ में आया, एक ब्लैंक एनर्जीज रही, इस सिचुएशन में आप क्या करें, कैसे चीज़ों को डील करें, आप नहीं समझ पाए। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी करंटली देखिए पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है एक इरिटेशन है, एक फ्रस्ट्रेशन है, या तो आपकी बहुत इमेच्योर एनर्जीज़ हैं या फिर कोई आपके वर्क फ्रंट में इंसान है उनकी बहुत इमेच्योर एनर्जीज़ हैं, या तो आप बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड होके अपने you know colleague से, कोवर्कर से बात कर रहे हैं, या फिर आपके वर्क फ्रंट में कोई ऐसा इंसान है जो बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड होके बात कर रहे हैं। और जैसे होता है ना कि एक टोंटिंग वे में, एक सरकास्टिकली ताना मार के ज़्यादा बात कर रहे हैं जो कि किसी लेवल पे हर्ट भी हो रहा होगा। अगेन पाइल वन ये आपकी भी एनर्जीज हो सकती हैं जिसको लेके आपके कुलीग्स परेशान हो रहे हैं, या फिर कोई आपके वर्क फ्रंट में इंसान है उनकी ऐसी एनर्जीज हैं जिनको लेकर आप परेशान हो रहे हैं, फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप और स्किल्स को अपडेट करना चाह रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड और नॉलेज गेन करना चाह रहे हैं और किसी चीज़ को जानने के लिए बहुत क्यूरियस हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है किसी फ़ोन कॉल, किसी ईमेल, किसी मैसेज का आप वेट कर रहे हैं और देखिए अगर ऐसा है तो ये मैसेज, ये फ़ोन कॉल आपको थोड़ा सा डिसअपॉइंट कर सकता है, यानी कि वो खुशी, हैप्पीनेस नहीं रहती हुई दिख रही है इसी फ़ोन कॉल मैसेज से। इसकी वजह से इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन थोड़ी सी आप महसूस कर सकते हैं। डीपर लेवल के लिए सक्सेस का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि कुछ चीज़ें हैं जो आपको परेशान कर रही हैं, लेकिन इसके बावजूद एक सक्सेस ओवरऑल रहती हुई दिख रही है, एक विक्ट्री या फिर एक पॉजिटिव आउटकम आपको you know बाकी की चीज़ों से मिलता हुआ दिख रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा you know कैसे एक सक्सेस मिले, कैसे you know जो आप चाहते हैं उससे रिलेटेड एक पॉजिटिव आउटकम मिले, उसके बारे में आप सोच रहे हैं। तो फिर से देखिए इस कार्ड को मैं क्लियर कर देती हूँ। कुछ के लिए हो सकता है कि कुछ इश्यूज मसले हैं, जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया कि आप थोड़े इरिटेटेड फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं, या फिर आपकी इमेच्योर एनर्जीज़ हैं या किसी इंसान की इमेच्योर एनर्जीज़ हैं, और ये ऐसी एनर्जीज़ हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सक्सेस नहीं मिल रहा है, सक्सेस मिल रहा है, कुछ चीज़ें बहुत अच्छी चल रही हैं। ये कुछ के लिए हो सकता है और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा you know इस पॉइंट ऑफ टाइम में आप सक्सेस चाह रहे हैं। जैसे होता है ना, हमें लगता है कि भाई अब तो हमने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, अब तो मुझे ये चीज़ चाहिए ही चाहिए, उस तरीके की एक एनर्जीज रह सकती हैं। और कुछ के लिए देखिए ईगो इश्यूज़ किसी के साथ आपके वर्क फ्रंट में आपके लिए रहते हुए दिख रहे हैं। और अब हम देखें पाइल वन की नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में क्या हो रहा है। तो टू बी वेरी ऑनेस्ट यहाँ पे five of cups, isolation and nine of swords के कार्ड्स बहुत ग्रेट कुछ होने की बात नहीं करते हैं, यानी कि एक फ़िक्र, एक चिंता, एक परेशानी आप बहुत ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं। और जब भी भी ये रीडिंग आप देख रहे हैं पाइल वन, उससे नेक्स्ट थ्री फोर मंथ्स के बारे में ही कार्ड्स आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि कुछ भी चेंजेस अगर आप प्लान कर रहे हैं तो अभी आप तीन चार महीने या फिर छः महीने ना करें। जैसे कि होता है ना चेंज ऑफ job या फिर कोई नया काम आप शुरू करना चाह रहे हैं, नई चीज़ आप अपने प्रोफेशन में ऐड करना चाह रहे हैं, तो कुछ भी नया आप ना करें। और कुछ भी अगर बहुत ग्रेट आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो तीन चार महीने वो नहीं होता हुआ दिख रहा है। और इसीलिए हो सकता है यहाँ पे five of cups, isolation and nine of swords के कार्ड्स कहते हैं आप बहुत ज़्यादा फिक्र कर रहे हैं। इनफैक्ट देखिए आप एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि किसी खास इंसान से आपको बहुत उम्मीदें थीं और उनकी तरफ से वो रिस्पांस नहीं मिल रहा है। कुछ के लिए देखिए किसी लेवल पे किसी तरीके से किसी इंसान की तरफ से एक चीटिंग वाली एनर्जीज भी रह सकती हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी पाइल वन टैरो और एस्ट्रोलॉजी गाइडेंस के लिए होता है। करंटली अगर आप किसी इंसान पे ब्लाइंड ट्रस्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा फेथ कर रहे हैं, तो थोड़ा सा you know pause करके चेक कर लें कि आप जितना ट्रस्ट कर रहे हैं वाकई में वो you know उस ट्रस्ट के लायक भी हैं या फिर।
You know वो आपके साथ उतने फेथफुल हैं या नहीं हैं। तो इस तरीके से इस रीडिंग से आपने गाइडेंस लेनी है। अगर आप देख रहे हैं कि आगे कुछ इश्यूज मसले हैं तो इसको लेके आपने परेशान नहीं होना। कैसे आप you know इन्हीं चीज़ों को लेकर कॉशियस होके आप फ्यूचर को चेंज कर सकते हैं, आप आने वाले जो भी इश्यूज़ हैं उनको बदल सकते हैं, अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को बेटर कर सकते हैं। इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपने इस रीडिंग को ज़्यादा देखना है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहली चीज़ मैं आपको कहूँगी, ब्लाइंड ट्रस्ट किसी पे भी ना करें, बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस आप ना रखें किसी से भी। और तीसरी चीज़ देखिए, बहुत ज़्यादा जो एक चीज़ मुझे दिख रही है, जो चीज़ें ठीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं रह रही हैं, आप उन्हीं पे ही फोकस कर रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी पाइल वन, इस पूरी ही दुनिया में एक भी इंसान ऐसा नहीं है जिसकी लाइफ में कुछ इशू, कुछ मसला ना हो, चाहे वो कंट्री के प्रेसिडेंट हो या फिर वो सेलिब्रिटी हो या फिर वो बहुत ही स्पिरिचुअल you know बंदे हों। हमने हाल फिलहाल देखा शाहरुख खान अपने बेटे को लेकर कितना परेशान थे। तो देखिए कितने रिच हैं, फेमस हैं, सेलिब्रिटी हैं, फिर भी उनकी लाइफ में प्रॉब्लम आई। और जब जो भी प्रॉब्लम हमारी लाइफ में आती है, हम उस पर फोकस करने लगते हैं, उसको लेकर परेशान होने लगते हैं, तो हम कहीं उस परेशानी को एनर्जी दे रहे होते हैं और उसी परेशानी को हम मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं। और आपके लिए यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का कार्ड आपको बहुत एक क्लियर मैसेज दे रहा है that all is not lost, यानी कि कुछ चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत अच्छी चल रही हैं, जिन पे फोकस करके आप जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं उनको बेटर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा एक इम्प्रूवमेंट आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में ला सकते हैं। तो देखिए इन्हीं चीज़ों का अगर आप ख्याल रखते हैं तो आप जो भी नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है उसको काफ़ी हद तक बेहतर कर पाएंगे। अदरवाइज़ देखिए आप एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में बहुत डीप जाते जाएंगे और आप बहुत परेशान होंगे, आप लो एनर्जीज़ में भी जा सकते हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि रात को आपको अच्छे से नींद ना आए। तो देखिए प्लीज़ आप ये ना सोचें कि ये रीडिंग नेगेटिव है। रीडिंग नेगेटिव नहीं होती है। लाइफ में फिर से मैं कहूँगी इश्यूज़, मसले आते ही आते हैं, उनको हम कैसे डील करते हैं वही डिटरमिन करता है इन इश्यूज़, इन मसलों को हम छोटा करेंगे या बड़ा करेंगे। और यहाँ पे देखिए अगर मैं देखूँ आपके कार्ड्स तो कुछ भी ऐसे गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, सिर्फ आप ना बहुत फिक्र करते हुए दिख रहे हैं, एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहते हुए दिख रहे हैं, जिसकी वजह से चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। तो अगर आप फिर से मैं कहूँगी तीन चार चीज़ों का ख्याल रख लें। एक तो अपना स्टेट ऑफ माइंड पॉजिटिव रखें, जो चीज़ें अच्छी चल रही हैं उन पे फोकस करें, सेल्फ टॉक पॉजिटिव रखें, पॉजिटिव लोगों से कनेक्ट करें, पॉजिटिव कनेक्शंस बनाएं। और दूसरा, आप किसी पे भी ब्लाइंड ट्रस्ट ना करें। और तीसरा, आप मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें, तो आप आने वाली चीज़ों को या फिर नेक्स्ट अपने प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी आ रहा है या जो ठीक नहीं हो रहा है उसको बेहतर कर पाएंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंडलीनेस का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। इसी you know phase of life में जहाँ पे आप बहुत नेगेटिवली चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, कोई दोस्त है जो आपको हेल्प कर रहा है, जो आपको सपोर्ट कर रहा है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कोई लव्ड वन है, किसी के लिए you know उनका कोई फैमिली मेम्बर हो सकता है, किसी के लिए फ्रेंड हो सकता है, कोई भी इंसान हो सकता है जो आपको सपोर्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फ्रेंड हैं जिनकी वजह से आप बहुत परेशान हो रहे हैं, जिनकी वजह से आप अपने वर्क फ्रंट पे भी फोकस नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ के लिए लव अफेयर भी हो सकता है, कुछ के लिए सिंपली कोई दोस्त हो सकता है, कोई इंसान हो सकता है जो थोड़ा सा अनफेयर हो रहे हैं। तो अगेन मैं कहूँगी, आप अगर थोड़ा सा कॉशियस होते हैं, कॉन्शियस होते हैं, जो चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया उनका ख्याल रखते हैं, आप प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे। तो ये था पाइल वन आप लोगों के लिए। नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में क्या रह सकता है और कैसे आप उसको बेहतर कर सकते हैं, मैं फिर से कहूँगी आप इस पे ज़्यादा फोकस करें कि कैसे आप उसको बेहतर कर सकते हैं। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी, आपको आपके सवालों का जवाब मिला, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने पाइल टू यानी कि येलो पिरामिड चूज़ किया है तो आपके कार्ड्स मेरे सामने हैं। पाइल टू, चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं। नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में क्या होने वाला है। तो इससे पहले कि हम फ्यूचर को देखें, एक नज़र पीछे मुड़कर देख लेते हैं। और देखिए पास्ट के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एस ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि ओवरऑल ही पीछे अपने प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी आप कर रहे थे या फिर जो भी हो रहा था उसको आप बहुत इंजॉय नहीं कर रहे थे, एक डिससेटिस्फेक्शन थी या फिर इमोशनली आप लो फील कर रहे थे। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को आप बहुत इंजॉय कर रहे थे, वो एंड हुई, जिसकी वजह से थोड़े से उदास, थोड़े से मायूस आप हुए, या फिर इमोशनली आपने थोड़ा सा लो फील किया। कुछ के लिए हो सकता है कि नए सिरे से, नए तरीके से कोई चीज़ आप करना चाह रहे थे अपने प्रोफेशनल फ्रंट में और उससे रिलेटेड इश्यूज, मसले रह रहे थे। ये नई बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए नई टीम हो सकती है, कुछ के लिए नया प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए नई job हो सकती है, कुछ के लिए सिंपली नया काम करने का तरीका हो सकता है। अगेन कोई भी नई बिगनिंग आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में करना चाह रहे थे और उससे रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले रह रहे थे। ये इश्यूज, मसले भी सब पाइल टू के लिए डिफर करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। लेकिन एस ऑफ कप्स के नीचे लेजीनेस का कार्ड कहता है कि शायद आप सोच बहुत ज़्यादा रहे थे और उतने एक्शन इनिशिएटिव्स आप नहीं ले रहे थे।
या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि बहुत टाइम से कोई चीज़ आप डिज़ायर कर रहे थे, कोई आपकी विश थी जिसको आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे थे, और कहीं देखिए ये विश, ये डिज़ायर भी सबके लिए डिफ़र करेगी, लेकिन नई बिगनिंग से रिलेटेड एक विश, एक डिज़ायर ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और उसी से रिलेटेड देखिए काफ़ी आपने सोचा, काफ़ी आपने प्लानिंग करी, इनफैक्ट आपने अपने आप को हो सकता है कि क्रॉस रोड्स पे भी पाया हो, जहाँ पे आप क्या डिसीजन लें, क्या डायरेक्शन लें, किस तरीके से चीज़ों को आगे बढ़ाएं, इसके बारे में आपने बहुत सोचा होगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आपने पीछे मुड़कर भी थोड़ा सा देखा होगा, चीज़ों को एनालाइज किया होगा, क्या आपने पीछे किया जिसकी वजह से एक पॉजिटिव आउटकम आपको मिला या फिर you know चीज़ें अच्छी रहीं, क्या किया जिसकी वजह से आप परेशान हो, और उसी के बेसिस पे आपने फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन को डिसाइड करना चाहा, या फिर उसी के बेसिस पे फ्यूचर क्या आप कोर्स ऑफ एक्शन लें उसके बारे में आपने बहुत सोचा। हो सकता है कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस आपको लेने थे और वो काफ़ी डिफ़िकल्ट रहे होंगे, जिसकी वजह से एक परेशानी रही होगी, या मैं कहूँगी कि थोड़ा सा डिफ़िकल्ट रहा होगा डिसीजंस और चॉइसेस को लेना, और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी डीपर लेवल के लिए सौरो का कार्ड कहता है काफ़ी उदास, काफ़ी मायूस, काफ़ी परेशान आप रहे, एक लो एनर्जीज़ में भी आपने अपने आप को महसूस किया अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड। और देखिए फिर से मैं कहूँगी सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन मेजरली मुझे दिख रहा है कि नई बिगनिंग से रिलेटेड, कोई नए सिरे से चीज़ों को करने से रिलेटेड एक प्लानिंग, एक सोच ज़्यादा रही और उसकी वजह से एक परेशानी ज़्यादा रही। और फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो कोई और भी रीज़न रह सकता है। और अभी करंटली अगर हम देखें तो यहाँ पे ace of wands and existence के कार्ड कहते हैं कि बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस आप महसूस कर रहे हैं जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, और हो सकता है कि फाइनली वो नई बिगनिंग आप कर पाए हैं, आपने कर दी है या फिर आप करने वाले हैं। और बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है, हाई एनर्जी लेवल्स हैं। ये नई बिगनिंग फिर से मैं कहूँगी सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए नई job हो सकती है, कुछ के लिए नई टीम, नया प्रोजेक्ट, नई जगह, नया कुलीग, नए काम करने का तरीका हो सकता है। और कहीं देखिए एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस भी अभी आपको ऐसा लग रहा है कि हो रही है या फिर वाकई में हो रही है। और ये नई बिगनिंग कहीं आप you know universe पे या जिस भी गॉड को मानते हैं उन पे फेथ करते हुए ही ले रहे हैं। अभी करंटली आपको ऐसा लग सकता है कि यूनिवर्स आपको फेवर कर रहा है, किस्मत आपका साथ दे रही है। और फिर से मैं कहूँगी कि एक नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आप कर रहे हैं या फिर करने वाले हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता दूं पाइल टू कि टीदिंग इश्यूज रहेंगे, It won't be that easy, यानी कि छोटे-मोटे मसले, छोटे-मोटे इश्यूज़ या फिर कुछ लोगों के लिए थोड़े बड़े इश्यूज़ और मसले भी रह सकते हैं। तो आप परेशान ना हों। देखिए कैसे आप इन्हीं मसलों को, इन्हीं इश्यूज़ को अवॉइड कर सकते हैं, कैसे चीज़ों को बेटर कर सकते हैं, आप उस पर फोकस करें, क्योंकि यही टैरो का एक मकसद भी है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में क्या होगा उसके लिए है द टॉवर रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि खुल के आप चीज़ों को शायद नहीं कर पा रहे हैं, बहुत लिमिटेशंस हैं, बहुत रिस्ट्रिक्शंस हैं, एक दायरा है, एक बाउंड्री वॉल है जिसके हिसाब से ही आपको चीज़ों करना पड़ रहा है। और कहीं देखिए एक सफोकेशन, एक घुटन आप महसूस कर सकते हैं इन द प्रोसेस. और अगर देखिए आप खुद से ही अपने आप को अगर रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, लिमिट कर रहे हैं, तो इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। क्योंकि देखिए मेरा ये मानना है पाइल टू, एक चीज़ जो हमें हमारे गोल मकसद को अचीव करने से रोकती है वो है हमारा नेगेटिव थॉट प्रोसेस, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स। कई बारी एक्सटर्नली you know चीज़ें ख़राब नहीं होती हैं या फिर कोई इंसान हमारे बारे में गलत नहीं सोच रहा होता है, इतने लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस, रूल्स, रेगुलेशंस नहीं होते हैं जितना you know हम उनको अपने माइंड में बड़ा बनाते हैं और उसी को एनर्जी हम इतनी ज़्यादा देते हैं कि हम खुल के चीज़ों को नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी चीज़ आपको सफोकेट कर रही है आप उसमें से अपने आप को ज़रूर निकालें, भले ही इसके लिए आपको थोड़ा बहुत you know calculated risk लेना पड़े, थोड़ा बहुत आपको अपनी लिमिटेशंस, अपनी रिस्ट्रिक्शंस को भी you know पार करना पड़े। हम सब जानते हैं प्रेशर कुकर में जब खाना बनता है तो भले ही खाना प्रेशर कुकर में बन रहा होता है, लेकिन धीमे धीमे स्टीम फिर भी निकलती रहती है और किसी भी रीज़न की वजह से जब वो स्टीम नहीं निकल पाती है तो प्रेशर कुकर फट जाता है। तो यहाँ पे देखिए अगर आप खुल के चीज़ों को नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, अपने लिए स्टैंड्स नहीं ले रहे हैं, बात नहीं अपनी खुल के कह रहे हैं, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और आपका तरीका सही होना चाहिए, आप रफ़ ना हो, आप रूड ना हो, आप you know थोड़ा सा हम्बली, थोड़ा सा एक पोलाइट तरीके से, थोड़ा सा एक you know बहुत प्यार से अपने लिए स्टैंड्स लें। इनफैक्ट मैं कहूँगी प्यार से असर्टिवली अपने लिए स्टैंड्स आप ज़रूर लें, क्योंकि देखिए अगर आपने बहुत ज़्यादा अपने आप को सफोकेट किया तो एकदम से फिर वो फटेगा और आप परेशान होंगे। डीपर लेवल के लिए साइलेंस का कार्ड भी उसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि आप बहुत सारी चीज़ों को लेकर ना साइलेंट हो रहे हैं, अपनी बात नहीं कह रहे हैं, जो करना चाह रहे हैं नहीं कर रहे हैं, अपने आप को सप्रेस कर रहे हैं, अपने ऊपर थोड़े से आप हार्ड हो रहे हैं। तो इस चीज़ को आप ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और यहाँ पे देखिए जजमेंट रिवर्स एंड अंडरस्टैंडिंग के कार्ड्स भी एक दो चीज़ें कहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में लोग थोड़े से क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है पाइल टू आप अपने लिए बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं। एंड देखिए most of the times you know मैंने देखा है कि हम ना खुद को ही लेकर बहुत हार्ड हो जाते हैं, अपने ही काम में बहुत मीन मेक निकालने शुरू कर देते हैं, कमियां निकालनी शुरू कर देती हैं। और देखिए जब भी, भी कोई काम हम शुरू करते हैं स्टार्टिंग में परफेक्शन नहीं आती है, वो धीरे धीरे करते करते परफेक्शन आती है। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें, स्पेशली अगर आप खुद को लेकर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं। और ओवरऑल के लिए देखिए ये कार्ड कहता है कुछ चीज़ों को एंड करके नए सिरे से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, इश्यूज मसले हो रहे हैं। तो अभी हमने देखा कि एक नई बिगनिंग तो आपने करी है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी टीदिंग इश्यूज रहेंगे। अगर आप बहुत बड़े बड़े एक्सपेक्टेशंस अपने मन में रखेंगे तो आप परेशान हो सकते हैं। और अगर आप इस चीज़ के लिए एक एक्सेप्टेंस लेकर आएंगे कि भाई स्टार्टिंग में छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं, तो इन्हीं चीज़ों को आप बहुत अच्छे से नेविगेट कर पाएंगे, बहुत अच्छे से आप you know इन्हीं चीज़ों को ओवरकम भी कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी जजमेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस हो सकता है आपको लेने हैं, आप डिले कर रहे हैं। ऐसा अगर आप खुद को करते हुए पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। जितना भी डिसीजन डिफ़िकल्ट हो आप उसको ज़रूर लें। और अगर आप बहुत स्टक महसूस कर रहे हैं किसी चीज़ में तो कैसे अपने आप को उसमें से बाहर निकालें, उस पर फोकस करें, बजाय इसके कि आप स्टक एनर्जीज़ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, एनर्जी दे रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगी कि खुद को लेकर अगर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि परफेक्शन डे वन से नहीं आता है, वो प्रैक्टिस से आता है, चीज़ों को करने से आता है। और यहाँ पे देखिए अंडरस्टैंडिंग का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे ना आप अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं। अगर इस कार्ड को I don't know आप कितना देख पा रहे हैं, इसमें you know आसमान में बहुत सारी बर्ड्स हैं और एक बर्ड पिंजरे के अंदर है, पिंजरे का दरवाज़ा खुला हुआ है, बाहर उड़ना चाहती है लेकिन अपने आप को होल्ड बैक कर रही है। तो फ्यूचर के लिए देखिए टॉवर रिवर्स का कार्ड, साइलेंस का कार्ड, अंडरस्टैंडिंग का कार्ड, तीनों ही कार्ड्स कह रहे हैं कि आप कुछ चीज़ों को लेकर चुप हैं, अपने लिए स्टैंड नहीं ले रहे हैं और कहीं अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं, सप्रेस कर रहे हैं। तो जो आप चाहते हैं उसको आप अचीव कर पाएंगे अगर इन्हीं चीज़ों पे आप वर्क करें, इन्हीं चीज़ों को चेक करके आप करेक्ट करें। और देखिए जब भी, भी कोई काम हम शुरू करते हैं स्टार्टिंग में परफेक्शन नहीं आती है, वो धीरे धीरे करते करते परफेक्शन आती है।
तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें, स्पेशली अगर आप खुद को लेकर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं। और ओवरऑल के लिए देखिए ये कार्ड कहता है कुछ चीज़ों को एंड करके नए सिरे से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, इश्यूज मसले हो रहे हैं। तो अभी हमने देखा कि एक नई बिगनिंग तो आपने करी है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी टीदिंग इश्यूज रहेंगे। अगर आप बहुत बड़े-बड़े एक्सपेक्टेशंस अपने मन में रखेंगे तो आप परेशान हो सकते हैं, और अगर आप इस चीज़ के लिए एक एक्सेप्टेंस लेकर आएंगे कि भाई स्टार्टिंग में छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं, तो इन्हीं चीज़ों को आप बहुत अच्छे से नेविगेट कर पाएंगे, बहुत अच्छे से आप you know इन्हीं चीज़ों को ओवरकम भी कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी जजमेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस हो सकता है आपको लेने हैं, आप डिले कर रहे हैं। ऐसा अगर आप खुद को करते हुए पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। जितना भी डिसीजन डिफ़िकल्ट हो आप उसको ज़रूर लें। और अगर आप बहुत स्टक महसूस कर रहे हैं किसी चीज़ में तो कैसे अपने आप को उसमें से बाहर निकालें, उस पर फोकस करें, बजाय इसके कि आप स्टक एनर्जीज़ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, एनर्जी दे रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगी कि खुद को लेकर अगर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि परफेक्शन डे वन से नहीं आता है, वो प्रैक्टिस से आता है, चीज़ों को करने से आता है। और यहाँ पे देखिए अंडरस्टैंडिंग का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे ना आप अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं। अगर इस कार्ड को I don't know आप कितना देख पा रहे हैं, इसमें you know आसमान में बहुत सारी बर्ड्स हैं और एक बर्ड पिंजरे के अंदर है, पिंजरे का दरवाज़ा खुला हुआ है, बाहर उड़ना चाहती है लेकिन अपने आप को होल्ड बैक कर रही है। तो फ्यूचर के लिए देखिए टॉवर रिवर्स का कार्ड, साइलेंस का कार्ड, अंडरस्टैंडिंग का कार्ड, तीनों ही कार्ड्स कह रहे हैं कि आप कुछ चीज़ों को लेकर चुप हैं, अपने लिए स्टैंड नहीं ले रहे हैं और कहीं अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं, सप्रेस कर रहे हैं। तो जो आप चाहते हैं उसको आप अचीव कर पाएंगे अगर इन्हीं चीज़ों पे आप वर्क करें, इन्हीं चीज़ों को चेक करके आप करेक्ट करें। और देखिए यहाँ पे गाइडेंस के लिए फुल मून इन कैंसर का कार्ड कहता है a personal issue reaches resolution. तो देखिए ज़रूर कुछ इश्यूज, कुछ मसले नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहे हैं और मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया कि कैसे आप इन्हीं इश्यूज़ को ओवरकम कर सकते हैं, कैसे आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए ये कार्ड कहता है कोई पर्सनल इशू जो आपको पीछे परेशान कर रहा था, जिसकी वजह से अगर आप लो फील कर रहे थे, वो रिजॉल्व हो रहा है। तो देखिए नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे-मोटे, अगेन मैं कहूँगी या कुछ लोगों के लिए बड़े इश्यूज रह रहे हैं और ज़्यादा देखिए आप अपनी एनर्जीज़ को सप्रेस कर रहे हैं, आप खुल के स्टैंड नहीं ले रहे हैं या फिर जो करना चाहते हैं उसकी वजह से रह रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक चीज़ जो अच्छी हो रही है वो है कि कोई इशू जो आपको परेशान कर रहा था पर्सनल लेवल पे वो रिजॉल्व हो रहा है, वो कहीं सॉल्व हो रहा है।
तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए। नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में क्या हो रहा है, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी, आपको आपके सवालों का जवाब मिला, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने पाइल थ्री यानी कि ब्लू पिरामिड को चूज़ किया है तो आपके कार्ड्स मेरे सामने हैं। पाइल थ्री, चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं। नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल लाइफ में क्या हो रहा है या क्या होने वाला है। तो थोड़ा सा पीछे मुड़कर देखेंगे यानी कि पास्ट को देखेंगे, और पास्ट के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एट ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़े। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपने कोई जगह छोड़ी, कुछ के लिए हो सकता है job, कुछ के लिए प्रोजेक्ट, कुछ के लिए टीम, कुछ के लिए आपके काम करने का तरीका हो सकता है। अगेन मैं कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको छोड़कर आप आगे बढ़े, और सबके लिए यहाँ पे डिफरेंट रीजंस रहे होंगे। लेकिन यहाँ पर एट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि जो भी आप कर रहे थे कहीं आपको वो सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा था, वो एक हैप्पीनेस जॉय नहीं मिल रही थी। अगेन इसके लिए भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि उतना प्रॉफिट आपको नहीं मिल रहा था, कुछ के लिए हो सकता है आप उतना एंजॉय नहीं कर रहे थे, और जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ सबके लिए you know again मैं कहूँगी डिफरेंट रीजंस रहेंगे। डीपर लेवल के लिए टर्निंग इन का कार्ड कहता है कि आप बहुत एक्टिवली हो सकता है चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो पा रहे थे, या फिर you know intentionally आप इन्वॉल्व नहीं हो रहे थे, आप पार्टिसिपेट उस तरीके से you know अपने प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं कर पा रहे थे, या फिर इंटेंशनली आप नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से या फिर अदरवाइज भी यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे चैलेंजेस रहे होंगे, कुछ के लिए ज़्यादा इश्यूज, ज़्यादा चैलेंजेस भी रहे होंगे। ये भी सब पाइल थ्री के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि you know जिस तरीके की एक ग्रोथ, जिस तरीके की एक प्रोग्रेस आप चाह रहे थे वो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में पीछे नहीं हो रहा था। कुछ के लिए हो सकता है फाइनेंसेस, money के हिसाब से कुछ इश्यूज थे, कुछ चैलेंजेस थे। अगेन ये भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है उतना प्रॉफिट आपको नहीं हो रहा था money फाइनेंसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, और कुछ के लिए देखिए फाइनेंशियली चीज़ें ठीक थी किसी लेवल पे, लेकिन फिर से मैं कहूँगी वो ग्रोथ, वो प्रोग्रेस, या फिर जो भी आपका एक ड्रीम था, जो भी आपकी एक्सपेक्टेशंस थी, उस हिसाब से चीज़ें ठीक नहीं चल रही थी। कुछ के लिए कोई इंसान हो सकता है जिसको लेकर कुछ चैलेंजेस थे, आपकी कुछ एक्सपेक्टेशंस थी किसी खास इंसान से, या फिर you know किसी भी चीज़ को लेकर अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, और कहीं उस तरीके से चीज़ें नहीं हो रही थी, आपने एक रिजेक्शन महसूस किया, आपने फिर से मैं कहूँगी प्रॉब्लम्स, चैलेंजेस महसूस करे, लेकिन सरफेस लेवल पे जो भी हो आप किसी भी चीज़ से घबराए नहीं।
डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन के लिए कंट्रोल का कार्ड कहता है कि हर चीज़ को कंट्रोल करके, यहाँ पे देखिए सिचुएशन कुछ लोगों के लिए हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई इंसान हो सकता है, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको आपने कंट्रोल किया कहीं बहुत सिस्टमेटिकली, बहुत एक ऑर्गेनाइज तरीके से आप अपना काम करते रहे। आप चीज़ों को लेकर बियॉन्ड द पॉइंट इमोशनल नहीं हुए। देखिए जब हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं होती हैं, हम किसी लेवल पे थोड़ा सा तो परेशान होते हैं, हम इंसान हैं, लेकिन जैसे होता है ना कुछ लोग बहुत परेशान हो जाते हैं और कहीं गिव अप कर देते हैं या फिर हताश हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, तो ऐसा पाइल थ्री आप नहीं हुए या फिर ऐसी सिचुएशन में खुद को आपने नहीं आने दिया, आपने अपना you know एक मेंटल बैलेंस नहीं खोया या फिर मेंटली आप बहुत ज़्यादा एक you know pressure नहीं महसूस होने दिया आपने। अगेन आपने सिचुएशन को, चीज़ों को या फिर अगर ज़रूरत पड़ी किसी इंसान को भी कंट्रोल करके बहुत सिस्टमेटिक, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को डील किया। अगेन आप इमोशनल नहीं हुए, लॉजिकली आपने चीज़ों को डील किया और थोड़ा सा एक विल पावर या फिर काफ़ी एक विल पावर डिटर्मिनेशन भी अपने गोल, अपने मकसद के लिए रही होगी। हम पास्ट की बात कर रहे हैं और इसी वजह से यहाँ पर अदरवाइज़ भी करंटली यानी कि अभी सिचुएशन काफ़ी बेटर रहती हुई दिख रही है। यहाँ पे फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड स्टेबिलिटी की बात करता है, सिक्योरिटी की बात करता है, फाइनेंशियली भी किसी लेवल पे चीज़ों के ठीक होने की बात करता है। एंड डीपर लेवल के लिए क्रिएटिविटी का कार्ड कहता है या तो आप बहुत क्रिएटिविटी के साथ you know अपने प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी कर रहे हैं उसको करना चाह रहे हैं, या फिर पीछे जो भी एफर्ट्स करें किसी लेवल पे किसी तरीके से उनके एक पॉजिटिव रिवॉर्ड आपको मिल रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप फर्दर इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं और इन्वेस्टमेंट करने के लिए डिफरेंट ऑप्शंस, डिफरेंट चीज़ें एक्सप्लोर कर रहे हैं। और अब देखते हैं पाइल थ्री की फ्यूचर में क्या होगा आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, या फिर to be very precise next आपके प्रोफेशनल फ्रंट में क्या हो रहा है, आपके career में क्या हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द ड्रीम, और ये कार्ड कहता है कि जो भी आपकी विशेज़ हैं, डिज़ायर्स हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट को लेकर, आप उनके ऊपर फोकस करना चाह रहे हैं या फिर उनके ऊपर फोकस कर रहे हैं। लिटरली कुछ पाइल थ्री को ऐसा लग सकता है कि बस अब बहुत हो गया, अब जो मेरी एक ड्रीम है प्रोफेशनल फ्रंट career को लेकर, मुझे ना उसके ऊपर फोकस करना है और उसी से रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। पीछे अगर आपने एफर्ट्स लिए हैं तो आपको एक पॉजिटिव आउटकम, आपको एक पॉजिटिव रिज़ल्ट मिलता हुआ दिख रहा है। जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनकी तरफ से सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि आप लाइमलाइट में रह सकते हैं, आपको पब्लिक रिकॉग्निशन मिल सकती है, या फिर जो भी लोग आपके साथ आपके लिए काम कर सकते हैं वो आपको एक you know बहुत हाई पेडिस्टल पे बिठा सकते हैं, जहाँ पे आपको अपना रोल मॉडल बना सकते हैं, या हीरो हीरोइन या एक सेलिब्रिटी की तरह भी कुछ पाइल थ्री के लिए हो सकता है कि उनको एक ट्रीटमेंट मिल रहा है, उनको ऐसा एक, फिर से मैं कहूँगी जो भी लोग आपके साथ आपके लिए काम करते हैं उनकी तरफ से रिस्पॉन्स मिल रहा है, उनकी तरफ से फिर से एक ट्रीटमेंट मिल रहा है। तो नटशेल में देखिए आप ड्रीम्स के ऊपर काम कर रहे हैं और आपको पॉजिटिव रिजल्ट, पॉजिटिव आउटकम मिलते हुए दिख रहे हैं। लोग आपको काफ़ी अप्रिशिएट कर रहे हैं, आपके एफर्ट्स के लिए रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, आप लाइमलाइट में रहते हुए दिख रहे हैं, पब्लिक रिकॉग्निशन आपको मिलती हुई दिख रही है। और देखिए इन सब चीज़ों के बावजूद भी एक एरोगेंस वाली एनर्जीज नहीं आपके लिए रहती हुई दिख रही हैं। इनोसेंस का कार्ड कहता है कि बहुत मैच्योरिटी के साथ, बहुत हम्बल तरीके से आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं, क्लैरिटी रहती हुई दिख रही है। एंड टू ऑफ कप्स का कार्ड कहता है हो सकता है कि किसी के साथ आप कोलैबोरेट कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पार्टनरशिप में अगर आप काम करना चाह रहे थे और आप एक राइट पार्टनर अपने बिजनेस के लिए या अपने वर्क फ्रंट में देख रहे थे तो वो आपको मिल रहा है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपका बॉन्ड बहुत अच्छा हो रहा है और उनकी तरफ से बहुत एक कोऑपरेशन, बहुत एक you know support आपको मिलता हुआ दिख रहा है। तो फिर से मैं कहूँगी पाइल थ्री नटशेल में नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक हैप्पीनेस, जॉय, सक्सेस, विक्ट्री रहती हुई दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्लियरली विक्ट्री और सक्सेस का कार्ड है। टू ऑफ कप्स का कार्ड कहीं कोलैबोरेट करने का कार्ड है, कहीं you know partnership में काम करने का कार्ड है, या फिर जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उनकी तरफ से एक supportive cooperative energies you know represent ये कार्ड करता है, या फिर इसका कार्ड है। तो यही तीनों चीज़ें या फिर इन तीनों में से एक एक चीज़ you know सबकी लाइफ में रहती हुई दिख रही है। अगेन ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में काफ़ी ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। इनोसेंस का कार्ड कहता है कि बहुत प्योरिटी के साथ, बहुत एक you know innocence के साथ, येट एक मैच्योरिटी के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। बिल्कुल भी आप ऑफ द ग्राउंड नहीं हो रहे हैं। जो भी नॉलेज गेन करने की ज़रूरत है, जो भी विजडम गेन करने की ज़रूरत है किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से, वो भी आप करते हुए दिख रहे हैं।
और जो भी एक हैप्पीनेस जॉय है उसको आप इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए। नेक्स्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट में क्या हो रहा है, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।